सोमवार को IPO listing हो या IPO क्लोज हो, सावधान रहना दोस्तों, क्योंकि अब शिकारी जो है दूसरा टेक्निक अपनाने लगे हैं दोस्तों। इसलिए कि आपको intraday tech Mumbai MBA VK_SINGH ने ट्रेंड कर दिया है कि कोई भी अगर IPO नहीं मिलता है आपको तो आप जिस दिन लिस्टिंग होता है उस दिन नहीं खरीदो, क्योंकि 200 का IPO, 100 का IPO डबल 100%, 200%, 250%, 150% ज़्यादा में लिस्टिंग होता है तो बेच के निकल जाते हैं। आप तो सीख गए ये बात। और आज इस वीडियो में एक ऐसा मैं बात बता रहा हूँ जो कोई नहीं बताएगा दोस्तों, आप ज़िंदगी में याद रख लीजिए, क्योंकि हम बहुत ही ज़बरदस्त, मेरी साइकोलॉजी भी है और मेरी इकोनॉमिक्स भी बहुत very strong, my economic and psychology. ये आप ज़िंदगी में गांठ बांध लीजिए और ये माँ सरस्वती की कृपा है। जी दोस्तों, ऐसा इस वीडियो में बता रहा हूँ आपको, तो ये सिखा दिया कि लिस्टिंग के दिन अगर IPO नहीं मिलता है तो एंट्री नहीं लेना है फ्रेश। तो जो खिलाड़ी हैं खेल खेलने वाले, जो खिलाड़ी हैं खेल खेलने वाले, वो अब अलग साइकोलॉजी अपनाना शुरू किए हैं। आज नहीं, हम बहुत पहले से इसको जानते हैं और फिर इसलिए कि वीडियो हमारा पड़ा हुआ है, आप जाकर देख लीजिए। लेकिन इसको ताज़ा करने के लिए हम एक बार और एक नया इस वीडियो में एक बात बता रहा हूँ जो पुराने वीडियो में नहीं है, जो हम उसको मेरी रडार में था ये तकनीकी खिलाड़ियों का खेल खेलने का, और वो भी IPO जिस दिन लिस्टिंग होता है दोस्तों। आपको 100% हमने बता दिया है कि अगर IPO मिलता है तो बेच कर निकल जाना, ये तो आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। और नहीं मिलता है तो फ्रेश एंट्री नहीं लेना है। लेकिन ये बात इस वीडियो में आप अच्छी तरह जान लीजिए क्योंकि शेयर मार्केट में हम आए हैं आपको दोस्तों एक एक से बढ़ के एक तकनीकी और एक से बढ़ के एक आपको पैसे की बचाने के लिए और आपके पोर्टफोलियो को कभी नुकसान नहीं होने देने के लिए और आपके जो जानकारी है उसको दस गुना करने के लिए दोस्तों। मेरी गारंटी है इस वीडियो में जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और ये आपको अगर नहीं बताता तो हम रात भर सो नहीं पाते दोस्तों। जी हाँ, इसीलिए ये वीडियो लंबा होगा, लेकिन आपको ज़िंदगी में शेयर मार्केट में बहुत ज़्यादा दिन, महीने, साल गुजारना है, कई हज़ार नहीं लाखों घंटे गुजारना है, तो ये दो चार मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट का वीडियो कुछ नहीं है। ताकि आपको याद रहे कि कोई यूट्यूब पे शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ intraday tech Mumbai MBA VK Singh ने ये स्ट्रेटेजी बताया था जो किसी ने नहीं बताया था। और ये इसलिए हम बताते हैं कि हम किसी के बस में और किसी की बनाए हुए रास्ते पे नहीं चलना चाहते हैं और ना हम चलते हैं दोस्तों। हम खुद की अपने रास्ते बनाते हैं और उसी रास्ते पे चलते हैं और उसी रास्ते पे हम चलाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो रास्ता सत्य का होता है, वो रास्ता सही रास्ता होता है, वो रास्ता मंजिल तक पहुंचाने का रास्ता होता है, इसलिए हम रास्ते बनाते हैं अलग। चलिए दोस्तों, हम बताएंगे इस इसके बारे में आपको। हमारा भी जो पीठ है वो दर्द करने लगता है बैठे बैठे आप लोगों को। चलिए, क्या खेल खेलने वाले हैं खिलाड़ी जो आज देखने को हमें मिला वो भी हम आपको बता दें। एक IPO आज लिस्टिंग हुई दोस्तों, सौ में से दस परसेंट ऐसा होता है, सौ में से दस, और दस परसेंट जो चीज़ होता है समझिए कि उसको माने नहीं रखता है, लेकिन दस परसेंट भी हमारा पैसे के लिए नुकसान पहुंचा सकता, वो खतरा है, वो तो और स्वीट पॉइजन है। और ऐसे आप ही नहीं, हमारे जैसे लोग भी फंस जाते हैं दोस्तों। Intraday Mumbai MBA VK Singh तो नहीं फंसते, लेकिन फंसते हैं वो भी, और फंस गए आज, आज फंस गए दोस्तों। और वो खेल में खिलाड़ी जो है खेल कर गया।
और ये खेल आज शुरू हुआ है और आने वाले कल से अगर ये वीडियो जितना हो सके, अगर आप अपनी असली पक्की दोस्ती है किसी से और शेयर मार्केट में है अगर, तो उसको ज़रूर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दीजिए ताकि उनका भी नुकसान नहीं हो और वो भी समझ जाए इस वीडियो को देख कर कि क्या IPO का असली खेल है। किसके लिए? न्यू बिगनर और न्यू फ्रेशर एंट्री लेने वाले IPO जिस दिन लिस्टिंग होता है। हमने पहले बता दिया कि आपको सौ रुपया का प्राइस दो सौ रुपये में प्राइस होता है तो बेच कर निकल जाइए, आपने सीख लिया। मिलता है तो मिलता तो है नहीं, IPO पहले तो मिलता ही नहीं दोस्तों, इसलिए कि पचहत्तर परसेंट वाले हैं। पचहत्तर परसेंट में आप जानते हैं, नहीं जानते तो मैं बता देता हूँ, इसमें होते हैं D I I, domestic institutional investor, mutual fund वाले, और पंद्रह परसेंट होते हैं नॉन इन्वेस्टिंग, जो दो लाख से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं, वो पंद्रह परसेंट उनके लिए रिजर्व है और पचहत्तर परसेंट उसके लिए रिजर्व है। जैसे नेताओं ने बनाया है रिजर्वेशन कोटा, ये सब साले सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए लोगों को गुमराह करते हैं। किसको? जो हमारे देश में अशिक्षित हैं, जिनको मालूम नहीं है, जानकारी नहीं है कि राजनीति क्या होता है। और ये राजनीति करने वाले लोग, आपको एक लाइन और ब-, ब-, बता देते हैं, what is definition of politics, राजनीति की परिभाषा क्या है। दो सेकंड नहीं, दो बीस सेकंड आपको फिर लेंगे दोस्तों, कभी कभी कोई कोई वीडियो में बीस बीस सेकंड लेते हैं आपको। What is definition of politics, राजनीति का परिभाषा क्या है, आज हम आपको बता देते हैं। और इस बात को आप सभी अपने परिवार को, अपने दोस्तों को, अपने गांव, आसपास पड़ोसी मोहल्ले और ये देश में भी जानना चाहिए और देश के लोगों को भी जानना चाहिए कि राजनीति की परिभाषा क्या है। कोई भी अगर नेता बता दे अपने भाषण में, कोई भी हो, देश का कोई भी पार्टी हो, मैं उसको चैलेंज करता हूं अपने मंच से, राजनीति की परिभाषा क्यों नहीं बताते हैं? जनता को इसलिए नहीं बताते हैं कि उनकी कुर्सी को खतरा हो जाएगा और ये बता देंगे तो हम क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं और आप पीछे क्या किए हैं अपने शासनकाल में और आने वाले शासनकाल में क्या करेंगे, उनको ये परिभाषा मालूम हो गई तो फिर हमारा तो बंटा धार हो जाएगा दोस्तों। लेकिन intraday tech Mumbai M B A B K VK_SINGH बता देते हैं, हमारा ये सब्जेक्ट नहीं है लेकिन ये राष्ट्र के हित में है, इसलिए कि राष्ट्र को बनाने के लिए हमारा और आपका कर्तव्य है।
राजनीति की असली परिभाषा ये नेता ही जानते हैं, पब्लिक नहीं जानती। आज हम आपको भी बता देते हैं दोस्तों, जानना चाहिए आपको। ये किसी हद तक पहुंच जाते हैं, ये कोई भी बात बोलने से परहेज नहीं करते हैं, ये किसी तरह का कार्य कर सकते हैं अपने कुर्सी को बचाने के लिए, घटिया से घटिया बातें बोल सकते हैं, सच को झूठ बना सकते हैं, सच्चाई को छुपाने के लिए अपनी माँ को भी बेच सकते हैं दोस्तों, अपने ज़मीर बेच सकते हैं दोस्तों, अपने कुर्सी के लिए जनता से वादा पे वादा कर सकते हैं दोस्तों। राजनीति में भाई भाई को मार सकता है दोस्तों, राजनीति में जनता के भावनाओं के साथ खेल सकते हैं दोस्तों, राजनीति में कुर्सी के लिए अपने स्वार्थ के लिए किसी से गठबंधन कर सकते हैं दोस्तों, राजनीति में हिंदू को मुसलमान से लड़ा सकते हैं और मुसलमान को हिंदू से लड़ा सकते हैं दोस्तों। धर्म और अधर्म की परिभाषा बताने से परहेज कर सकते हैं दोस्तों। और असली जो कुर्सी की हकदार है वो देश के राजनीति से परे है और वो कभी भी उस कुर्सी पे नहीं जाता है। और अगर वो भाग्य से किसी तरह चला गया तो वो राजनीति की असली परिभाषा को भूल जाता है और जो राजा का कर्तव्य होता है वो करता है। जैसे कि हमारे भारत के आज के समय में माननीय श्री आदरणीय पूजनीय narendramidi हैं। जी दोस्तों, चलिए राजनीति की परिभाषा बताई दें। ऐसी नीति चाहे वो किसी तरह की तकनीकी हो, नीति हो, नियम हो, कानून हो, ऐसा हम तकनीकी अपनाए, ऐसी नीति, नीति मतलब कि तकनीकी नीति, चाहे वो कैसी भी नीति हो, चाहे वो लड़ाने की नीति हो या सुलझाने की नीति हो या जनता को गुमराह करने की नीति हो, सच को झूठ बनाने की नीति हो, उस पे राज किया जा सके।
चाहे जैसी भी नीति हो, उस नीति को अपनाकर राज किया जा सके, उसी को राजनीति कहते हैं दोस्तों। और ये राजनीति करने वाले जो लोग हैं, कुछ ही लोग हमारे देश में हैं जो राजनीति की परिभाषा को भूल गए हैं और अपना असली कर्तव्य कर रहे हैं। जो लोगों को राजनीति की परिभाषा मालूम है, वो आज के देश में दे, दे, आप आज के डेट में, तारीख में रो रहे हैं कि अरे हम तो परिभाषा पढ़े थे और ये परिभाषा तो आज मोदी जी ने बदल दिया। जी दोस्तों, राजनीति की परिभाषा जब से ये सरकार आई है, राजनीति की परिभाषा मोदी जी और योगी जी ने बदल दिया है दोस्तों। ये आपको मानना पड़ेगा और हमको नहीं मानना पड़ेगा, आपको नहीं मानना पड़ेगा, पूरी दुनिया मानती है कि राजनीति की परिभाषा चाहे जैसी भी नीति हो उस पर राज किया जा सके, मोदी और योगी ने बदल दिया है। चलिए दोस्तों, हम बात कर लें, आपको क्या बात कर रहे थे वो बात भूल भी गए हम। हाँ, बात कर रहे थे, जो बात करना चाह रहे थे दोस्तों वो आपको हम बता दें। हाँ, सोमवार को तो अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए। आप पहली बार आए intraday tech Mumbai पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि हम 24 घंटा में कभी भी बोलते हैं खरीद लो बेच दो दोस्तों। अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल वाली घंटी दबा लीजिए और कहीं भी बाहर जाने के से पहले आप मास्क को अपने हाथों में ले लीजिए और हाथों से अपने दोनों कानों में जो रस्सी है लगा लीजिए और नाक को बंद कर लीजिए। हो सकते तो डबल मास्क भी लगा लीजिए और भीड़ भाड़ से दूर रहिए, क्योंकि नहीं जानते हैं कि कौन कहाँ से आ रहा है। और कोशिश कीजिए कि घर से बाहर नहीं जाएं, इसलिए कि हम तो 10 दिन से शुरू कर दिए हैं और आप भी अभी तक किए नहीं हैं तो आप कर लीजिए। हाथ धोते रहिए और ऐसे भी हाथ धोना कोई बुरी चीज़ नहीं है, क्योंकि पता नहीं कब क्या हाथ छूते हैं और उस हाथ से कभी आपकी नाक पे, आँख पे और ये मुंह पे चला जाए। इसलिए कि हाथ दोनों जो हाथ है वो दोनों हाथ ही पूरी शरीर की देखभाल करता है दोस्तों। ये दोनों हाथ ही आपके शरीर को देखभाल करता है और यही दोनों हाथ ही आपके पूरे शरीर को छूता है, टच करता है और इसी दोनों हाथों से आप सब कुछ करते हैं, चाहे वो जो भी दुनिया के कार्य हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।